Hello, I am Sunil Guleria और आप इस वीडियो में देखेंगे कि हम PHP में mysql को कैसे यूज़ करेंगे और PHP के थ्रू हम mysql की डेटाबेस और टेबल में डेटा कैसे insert कर सकते हैं HTML पेज से लेके। उसके लिए हमें ड्रीमवीवर ओपन करना पड़ेगा और ड्रीमवीवर आप स्टार्ट कर सकते हैं या आप कोई भी HTML का जो एडिटर है वो सॉफ्ट। सो, अब हमने एक फ़ाइल ओपन की है जो हमारे पास HTML पेज है वो हमने क्रिएट किया था लास्ट वीडियो में। हम उसी HTML पेज को यूज़ करेंगे और उस HTML पेज में जो हम डेटा यूज़र से लेंगे उस डेटा को हम चाहते हैं कि अपने डेटाबेस में और पर्टिकुलर टेबल में सेव करें। उसके लिए हमने ये student.html ओपन कर लिए और अगर आप चाहते हैं कि एक और ओपन आपने फाइल करनी तो ओपन रीसेंट में जाके अगर आप देखें तो student.html होगी, student.php है, सो ये हम student.php फाइल भी ओपन कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर आ, कुछ कोड लिखना है। फॉर एग्जांपल आप student.html को देखें तो इसमें हमारे पास है txt underscore name, txt underscore roll number और txt underscore fee। अब ये जो हमारे पास तीन टेक्स्ट बॉक्सेस हैं इनका डेटा PHP के सर्वर पे जाएगा और वहां जाके अब हम डेटाबेस में इन टेक्स्ट बॉक्सेस में जो यूजर टाइप करेगा उसको हम चाहते हैं कि अपनी डेटाबेस में सेव करें। उसके लिए आप student.php को ओपन करेंगे और हमने ये कोड लिखा था कि जो आप डेटा वहां से HTML पेज से सेंड करेंगे वो यहाँ हमारे पास डॉलर अंडरस्कोर रिक्वेस्ट में सेव हो जाएगा और रिक्वेस्ट से हमने एक वेरिएबल बनाया, local variable dollar name, dollar roll number and then fee. So ये हमारे पास तीन वेरिएबल्स हैं जिनमें हमने अपने HTML पेज का जो डेटा है वो यहाँ पर हमने स्टोर कर लिया है नेम, रोल नंबर और फी में। फिर हमने यहाँ पर इको मैसेज दिया था ताकि वहाँ पे हम कंफर्म कर सकें ये नेम है। mysql underscore connect है, आपने सर्वर के साथ कनेक्ट किया है यहाँ पर। mysql underscore select db है, उससे हमारी डेटाबेस सेलेक्ट होगी। और अब हमें यहाँ क्या करना है कि insert into student values, और ये जो वैल्यूज हमने फिक्स दी हैं, कपिल हमने लिखा है, ये अब मुझे उस बॉक्स से चाहिए। अगर उस बॉक्स से चाहिए तो हम क्या करेंगे, इसको डबल कोट्स में ऐसे हम सेव कर देंगे डबल कोट्स में। डबल कोट्स के बाद हम यहाँ पर अब चाहते हैं कि जो वैल्यू मुझे मिले वो डॉट डॉट यहाँ पर डॉट लगाया कॉन्कैटिनेशन के लिए, और वो मुझे किससे मिलेगी, डॉलर और हम यहाँ मेंशन कर सकते हैं डॉलर के बाद कि डॉलर वो मुझे मिलनी चाहिए डॉलर नेम से, तो आपने यहाँ नेम लिखना है। फिर आपने डॉट लगाया और कंकैट करना चाहते हैं, और अब आप चाहते हैं कि नेक्स्ट जो है आप यहाँ ये कॉमा और ये लेके चलें, और यहाँ पर हमने डबल कोट्स क्लोज किए हैं, और अब इसके बाद जो मुझे वन टू टू है ये मुझे मिलेगा। मैंने डॉट लगाया और इसको कंकैट, कंकैट करना चाहता हूँ, और इसको कंकैट करना चाहता हूँ, इसमें हमें वैल्यू मिलनी है रोल नंबर से, तो हमने यहाँ लिख देना है रोल नंबर, और फिर हमने डॉट लगाया और फिर हमने डबल कोट्स लगाए हैं। और अब अगर आप देखें तो हमारे पास कॉमा लगाया हमने और यहाँ डबल कोट्स क्लोज, क्योंकि बीच में कॉमा आ जाएगा। और अब मुझे यहाँ डॉट लगा के फिर हमने लिखना है दैट इज डॉलर, और डॉलर के बाद हमारे पास नेक्स्ट जो है दैट इज फी। और अब ये फी लिखने के बाद अगर आप माइंड में रखें तो हमारे पास क्या चाहिए नेक्स्ट, कि ये वैल्यूज का ख़त्म हो जाएगा और ये, लेकिन इसको आप डबल कोट्स लगाएंगे, डॉट लगा के डबल कोट्स और ये। सो इस तरह से हम ये चाहते हैं कि ये एक स्ट्रिंग बन गई, इस स्ट्रिंग के साथ हम इसको कंकैट कर रहे हैं कि हमारे पास जो नेम है वो आपके डॉलर नेम से पिक करे। फिर हमने कंकैट किया, सिंगल कोट्स भी चाहिए, कॉमा भी चाहिए, और फिर डॉट चाहिए, फिर रोल नंबर चाहिए, फिर डॉट चाहिए, फिर कॉमा, फिर डॉट, फिर डॉलर फी डॉट और ये, और पैरेंथेसिस क्लोज एंड ये हमारे पास फंक्शन की पैरेंथेसिस क्लोज। और इसके बाद हमने लिखा है इको डेटा सेव्ड। अगर आप इसे कंट्रोल एस करते हैं आपका ये सेव होता है, और जब आपने ये सेव किया है तो इसके बाद आप इसे एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। एग्जीक्यूट करने के लिए हमें, अ, वंस अगेन जो है वो अपना, हम्म, अगर वैम्प सर्वर है तो आप वैम्प सर्वर ऑन कर लें, और आप वैम्प सर्वर ऑन करेंगे, और वैम्प सर्वर ऑन होने के बाद यहाँ पर आप लोकल होस्ट में चले जाएंगे। अगर आप यहाँ क्लिक करें, जैसे क्लिक करेंगे लोकल होस्ट पे जाएं आप। लोकल होस्ट में जाने के बाद आप अपने प्रोजेक्ट में जाएं जहां आपने सेव कर रखा है। तो हमने ये सेव किया हुआ पीटी नगरोटा में, और यहाँ हमारे पास ये पेज पड़ा है student dot H T M L. आप इस पर क्लिक करें और नेम आप डाल दें यहाँ पर कविता। अगर आप एंटर रोल नंबर करना चाहते हैं, आपने रोल नंबर एंटर करना है, आपने 180 रोल नंबर एंटर कर दो। फी आपने एंटर करनी है कोई, लेट्स सपोज 9000, और आप सबमिट पे क्लिक करो। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये पेज जो है वो PHP में जाएगा, और वहां पर हमारे पास यहाँ आप नोटिस करें कि कोई ना कोई हमारी जो स्टेटमेंट है वो गलत आई है। तो यहाँ पर आप देखें कि use of undefined constant roll number.
हमें ये देखना पड़ेगा कि जो रोल नंबर है वो रोल नंबर उसने एरर क्यों दिया। आप अपनी PHP फाइल में जाएं और आप देखें यहाँ कि रोल नंबर हमारे पास क्यों आया। सो हम यहाँ नोटिस करेंगे कि कई बार हम भूल जाते हैं कि हम PHP में कोडिंग लिख रहे हैं तो आपको डॉलर रोल नंबर लिखना पड़ सकता है। कंट्रोल एस करें आप, और कंट्रोल एस करने के बाद आप फिर ब्राउज़र में जा सकते हैं। आप चाहें तो आप इसे रिफ्रेश कर सकते हैं, और जब आप रिफ्रेश करेंगे और अगर आपका कोड ठीक है तो वहाँ पर ये मैसेज देगा आपको डेटा सेव्ड। अब अगर आपने इसको कंफर्म करना है कि क्या ये एक्चुअल में सेव हुआ है या नहीं सेव हुआ है, तो आप इसमें यहाँ पर जाके आप फिर लोकल होस्ट को ओपन कर सकते हैं, और लोकल होस्ट ओपन करने के बाद आप PHP my admin में जाके अपनी डेटाबेस को ओपन करेंगे और उस डेटाबेस में आप चेक करेंगे कि क्या बाकी ही मेरा डेटा सेव हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप हिम इन्फोटेक में जाएंगे और हिम इन्फोटेक की डेटाबेस में आप ये चेक करेंगे, हमने स्टूडेंट में सेव किया है, तो अगर आप स्टूडेंट में जाएं तो आप यहाँ पर देखेंगे कि क्या हमारे पास डेटा सेव हुआ है। तो आप यहाँ नोटिस करें कि यहाँ कविता 180 आपने रोल नंबर डाला था और 9000 आपने एंटर किया था। सो इस तरह से हमारी डेटाबेस में जो डेटा है वो सेव हो चुका है। और अब आप देखें तो यहाँ पर हमने इसको समझने की कोशिश करने की हमने किया क्या, हमने कुछ नहीं किया। जो टेक्स्ट बॉक्स में वैल्यूज़ हमने कैच की हैं यहाँ, ये PHP के लोकल वेरिएबल्स हैं। उन वेरिएबल्स को हमने जहाँ जहाँ हमें वो जो चीज़ चाहिए थी वहाँ हमने ये कंकैट करने की कोशिश की है कि उसको कंकैट किया, फिर वो दूसरे वेरिएबल को कंकैट कर दिया और उसकी जगह तीसरे वेरिएबल को कंकैट कर दिया। अब हमें ये फ़ायदा होने वाला है कि हम इसको जितनी बार चलाएंगे उसमें जो आप टेक्स्ट बॉक्स में वैल्यूज़ डालेंगे वो उसमें insert होंगी। इस स्टेटमेंट को आपने समझने की कोशिश करनी है। Thanks for watching.